हूं राजेश विश्वकर्मा। एक बड़ी खबर की शुरुआत करते हुए आपको बता दें कि गुजरात के राजकोट में टीआरपी गेम में लगी आग से करीबन 28 से ज्यादा मासूम लोगों की जान जा चुकी थी। लिहाजा गुजरात सरकार भूपेंद्र पटेल ने फौरन तमाम महानगर पालिका के कलेक्टर और सूरत महानगर पालिका के कमिश्नर को आदेश दिया है कि जल्द तभी सभी गेम जोन हो या फिर हॉस्पिटल हो, ट्यूशन क्लास हो या फिर नाइट बाजार में चल रहे तमाम रेस्टोरेंट हो, इन पर जल्द जांच कर कार्रवाई करने का आदेश जारी किया गया था। इस समय हम खड़े हैं सूरत शहर के पौष इलाके के पीपलोद में, जहां पर नाइट बाजार यहां पर मेरे पीछे है। इस नाइट बाजार को बनकर करीबन 11 साल बीत चुके हैं, उसके बावजूद भी आज तक यहां पर सूरत महानगर पालिका फायर का सिस्टम जो है नहीं लगा पाई है, क्योंकि जो दुकानदार हैं ये कोई रेंट पर चला रहे हैं और करीबन 40 से पचास हजार रुपए तकरीबन लोगों के कहने के मुताबिक यहाँ पर एसएमसी जो है सूरत महानगर पालिका भाड़ा ले रही है लोगों के पास से, लेकिन फायर की सुविधा देने को तैयार नहीं है। यदि कोई बड़ी दुर्घटना घटे तो मासूम लोग के मौत के बाद किस पर सवाल खड़ा होता है, ये आज जो है सूरत शहर की जनता पूछ रही है, क्योंकि रात रविवार के दिन काफी ज्यादा तेज भीड़ यहां पर दिखाई देती है और भारी मात्रा में लोग यहां पर नाइट बाजार में नाइट का जो खाना होता है बेहद उसका लुत्फ उठाने के लिए नाइट बाजार में पहुंचते हैं। लेकिन सुरक्षा को अगर सवाल में जब बात करें सुरक्षा को लेकर, सिक्योरिटी को लेकर, तो एकदम शून्य दिखाई देता है, क्योंकि अगर अंदर की तस्वीर दिखाएंगे आपको तो आप चौंक जाएंगे कि आखिर चाहे वो जीबी का तार हो या फिर सुरक्षा को लेकर जो घेरे में सवाल खड़ा होता है, तो ये शायद आप भी देखकर हैरान हो जाएंगे। हम आपको तस्वीर भी दिखाएंगे, जिस तस्वीर को देख दिखाने के लिए हम यहाँ पर पहुंचे हैं। मेरे ठीक सामने जो है आप कैमरे पर जो देख रहे हैं, ये सूरत महानगर पालिका संचालित ये नाइट बाजार है और नाइट में ये चलता है और इसकी 9 बजे से लेकर करीबन रात को 1 या 2 बजे तक चलने की जो है इजाज़त सूरत महानगर पालिका द्वारा पहले से दिया गया है। लेकिन सुरक्षा की बात करें तो सुरक्षा की बात में सबसे पहला जो आता है पब्लिक सुरक्षा को लेकर, वो है आग। आग से बचने के लिए सबसे पहले क्या कुछ करना चाहिए। जब भी कोई सी नाइट बाजार को प्लान बनाती है सूरत महानगर पालिका, स्ट्रक्चर स्टेबिलिटी जब रिपोर्ट करती है तो उसमें फायर का अहम रोल, रोल होता है, क्योंकि पब्लिक को सबसे पहले किसी कहाँ एग्जिट है और कहाँ से निकलकर भागना है उसको, ये तमाम जो सावधानियां बरतनी होती हैं उसको लेकर जो है सूरत महानगर पालिका खुद घेरे में है, क्योंकि नाइट बाजार में कहीं भी फायर का सिस्टम नहीं दिखा रहा है, क्योंकि पब्लिक जो है जिनको शोरूम चलाने के लिए दिया गया है, दुकान चलाने के लिए दिया गया है, उन दुकानदारों ने अपने सुरक्षा के लिए एक फायर जो सिस्टम बोतल होता है उसको लगा के रखा है। लेकिन चेकिंग करना कब उस खत्म हो गया है या फिर यूज हो रहा है कि नहीं, या फिर किस तरह का उसमें गैस डाला हुआ है, ये तमाम सुविधाएं जो है सूरत महानगर पालिका को या फायर विभाग को यहाँ पर आकर जांच करनी होती है। लेकिन जांच के नाम पर जो है।